Hey guys, welcome back my YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में फिर से मेरे पास में है फायर बोल्ट की तरफ से newly launch smart watch Fire Boltt Ninja Pro Max, जो कि मिलता है 1900 की प्राइस में। और भाई 1900 की प्राइस में काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। गाइस ये जो प्रोडक्ट है मुझे 1900 की प्राइस में नहीं मिला है क्योंकि मैंने इसको खरीदा है Shopsy एप्लीकेशन से। अगर आप इसको Shopsy एप्लीकेशन से खरीदते हैं तो गाइस मे बी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा और दो सौ रुपये सस्ता आपको ये मिल जाएगा। लिंक आपको नीचे मिलेगी, लिंक से डाउनलोड करोगे पचास रुपये का कैशबैक एक्स्ट्रा मिलेगा, यानी कि दो सौ रुपये सस्ते में आप इसको ले पाओगे। सत्रह सौ रुपये के प्राइस में मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी डील आपको मिल जाएगी। तो जल्दी से जाइए Shopsy एप्लीकेशन इसकी डाउनलोड कीजिए और वहां से इसको बाय कीजिए। अब गाइस बात आती है इस वीडियो की। तो गाइस क्या होता है ना कि मुझे काफ़ी बंदे कमेंट करते हैं कि भाई जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट के बारे में बताते हो तो उसके प्रोज एंड कॉन्स जरूर से बताया करो, क्योंकि होता क्या है कि इस चीज़ में किसी की मेहनत का पैसा लगा होता है। बस वही चीज़ मुझे ध्यान है कि भाई हमको जो चीज़ है उसके बारे में सही से बताना है, जो गलत है वो गलत बताना है, जो सही है वो सही बताना है। क्योंकि गाइस होता क्या है कि मैं जो प्रोडक्ट बाय करता हूँ ना, मैं खुद से बाय करता हूँ, मेरे पास में कोई ब्रांड प्रमोशन नहीं होता है, मैं खुद से बाय करके फिर आपके सामने रिव्यू डालता हूं। तो मेरा जो रिव्यू होगा बिल्कुल एकदम हॉनेस्ट होगा, क्योंकि मेरा पैसा इसमें लगा है। अब वो मेहनत का मानो या कैसे ही मानो, मेहनत का पैसा हर किसी का लगा होता है। तो गाइस सही सही जगह आपका पैसा लगे, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इसके प्रोज एंड कॉन्स, और आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा कि आपको ये प्रोडक्ट लेना चाहिए या नहीं। तो बने रहिए वीडियो में, वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले अगर मैं इसके बिल्ड से बात करता हूं तो गाइस नो डाउट काफी अच्छा बिल्ड आपको मिलेगा। 2000 की प्राइस में बिल्ड ऐसा मिलना बहुत कम smartwatch में मिलता है वैसे तो, लेकिन इसका जो बिल्ड है ना वो मुझे काफी जबरदस्त लगा। पीछे की तरफ आपको प्योर यहां पर ग्लास बैक मिल जाता है जो कि काफी अच्छा है। साइड में आपको मेटल बॉडी यहां पर मिल जाती है जो भी काफी अच्छी है। बिल्ड काफी अच्छा है, स्ट्रेप क्वालिटी काफी अच्छी है। साथ में यहां पर हुक पर भी आपको मेटल मिल जाता है तो ये भी काफी अच्छा है। ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है 2000 के प्राइस के हिसाब से बढ़िया है, नो डाउट काफी अच्छी आपको मिल जाएगी। अब गाइस बात आती है इसकी डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छी है। 1.6 इंचेस का डिस्प्ले है जो कि एक अच्छा डिस्प्ले है। बहुत सारे smartwatch में क्या होता है कि जो डिस्प्ले होती है ना वो बाहर से ही हमको पता चल जाती है कि इसके अंदर इतनी सी डिस्प्ले है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इसकी जो डिस्प्ले है वो पूरी डार्क है, मतलब कि पूरी ब्लैक है, तो जो कलर्स होते हैं ना वही हमको दिखते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा एमोलेड डिस्प्ले, वैसा ही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, लेकिन ये एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, लेकिन जैसा एमोलेड होता है वैसा आपको देखने के लिए मिलता है। ओवरऑल जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। मैंने वॉच फेसेस वगैरह कैसे आपको चेंज करना है वो सब कुछ वीडियो बनाकर दे दी है, आप जाके उसको भी देख सकते हैं। वॉच फेसेस भी आप इसमें चेंज कर सकते हैं। अब गाइस मेन जो बात मुझे इसकी बुरी लगी है वो है इसके सेंसर्स। इसके सेंसर्स बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं है। जैसा कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग वीडियो बताया था कि इसके जो सेंसर्स है ना वो बिल्कुल भी एक्यूरेट काम नहीं करते हैं। जब आप इसमें ऑक्सीजन लेवल चेक करते हैं ऑक्सीमीटर से तो रीडिंग आसपास बता देता है, क्योंकि इसके अंदर चार रीडिंग आती है, 96, 97, 98, 99, चार रीडिंग होती है जो कि बता देता है, और ऑक्सीमीटर भी वही रीडिंग बताएगा। तो अपन सोच लेते हैं कि यार एक्यूरेसी यहाँ पर ठीक है, लेकिन एक्यूरेसी ठीक तब होती है जब ये प्रोडक्ट सरफेस पे अपनी रीडिंग ना दे, लेकिन ये जो smartwatch है वो सरफेस पर भी अपनी रीडिंग दे देता है। तो अपन यहीं सीधा सीधा बोलेंगे कि इसकी जो एक्यूरेसी है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, यानी कि इसके जो सेंसर्स है ना बिल्कुल फेक आप कह सकते हैं। इसके सेंसर्स ठीक नहीं लगे मुझे बिल्कुल भी। यहाँ पर आपको सरफेस पर भी इसकी रीडिंग मिल जाती है। तो अगर आप सेंसर्स एक्यूरेट चाहते हैं तो मे बी आप इसको नहीं खरीदेंगे तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि अभी रिसेंटली में नॉइस का एक और smartwatch लॉन्च होने वाला है, हो सकता है उसके सेंसर्स एक्यूरेट आपको मिल जाए तो आप उसके लिए वेट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको एक अच्छा डिस्प्ले चाहिए, एक अच्छा बिल्ड क्वालिटी चाहिए, एक अच्छे स्ट्रिप क्वालिटी चाहिए, तब आप इसके तरफ जा सकते हो। क्योंकि बहुत से बंदे ऐसे होते हैं जिनको सेंसर से मतलब नहीं होता, जैसे कि मैं हूं, मुझे सेंसर से मतलब नहीं है, मुझे कॉल नोटिफिकेशन से मतलब नहीं है, व्हाट्सअप नोटिफिकेशन से मतलब नहीं है, मैं पहनता हूं बस ओनली फॉर शौक के लिए एंड ओनली फॉर टाइम देखने के लिए, बस कि हाँ अपने हाथ में घड़ी है, मैं इसलिए ही पहनता हूं। तो मेरे पास में ये भी Dizo Watch 2 है, इसके सेंसर्स भी ठीक तरीके से वर्क नहीं करते हैं, ये भी सरफेस पर जो भी है वो दे देता है, लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लगी, इसीलिए मैं इसको यूज़ करता हूँ। इसकी जो बिल्ड है, इसका जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छा है, इसीलिए मैं इसको यूज़ करता हूँ। तो सेम चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसका जो बिल्ड है, इसकी जो डिस्प्ले है वो भी काफ़ी अच्छी है, पर सेंसर्स आपको यहाँ पर एक्यूरेट नहीं मिलेंगे। अगर आपको सेंसर से कोई दिक्कत नहीं है तो आप इसको खरीद सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप कर सकते हैं। सेकंड, अगर मैं प्रोटेक्शन की बात करता हूँ तो प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छा है, प्रोटेक्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मैं इसको पहन के नहाया भी हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई है। जब मैं इसको सुबह पहना था तो हाथ वगैरह धोते समय पानी भी जाता है तो भी कुछ दिक्कत नहीं हुआ। ओवरऑल जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी अच्छा है, प्रोटेक्शन के लिए भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन अगर आप इसको ज़्यादा पानी में लेके जाओगे तो दिक्कत हो सकती है, लेकिन फिर भी नहाने धोने करने में इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। सेकंड, अगर मैं बात करता हूँ इसमें सारे जो सोशल मीडिया के नोटिफिकेशन वगैरह होते हैं वो सभी चीज़ें एक्यूरेट काम करती है। जैसे कि वेदर का इन्फॉर्मेशन हो गया, बहुत से बंदे मुझे बोल रहे थे कि भाई हम वेदर की ही जानकारी नहीं ले पा रहे हैं, वेदर का ऑन नहीं हो पा रहा है। तो क्या होता है कि एप्लीकेशन में जो वेदर का ऑप्शन होता है ना उसको आपको ऑन करना पड़ता है, उसको ऑन करने के बाद में ही यहाँ पर होगा। तो आपने एप्लीकेशन को ऑन ढंग से नहीं किया होगा, वहाँ से कस्टमाइज आपने ढंग से नहीं किया होगा, इसलिए आपको वेदर इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रहा होगा। आप मेरी पहले वाली वीडियो जाके देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने फुल डिटेल में इसको कैसे कनेक्ट करना है उसके बारे में बताया है, तो आप जाके देखिए, आपको सारा कुछ इसमें समझ में आ जाएगा। तो सभी चीज़ें एक्यूरेट काम करती है, जैसे कि म्यूजिक कंट्रोल हो गया, Camera कंट्रोल हो गया, साथ में जो वेदर इन्फॉर्मेशन है वो भी आपको एक्यूरेट यहाँ पर मिल जाता है, काफ़ी अच्छा मिल जाता है। नोटिफिकेशन अलर्ट का जो मैसेज आता है ना वो थोड़ा सा लेट करके आते हैं, ऐसा कि थोड़ा बहुत वन सेकंड टू सेकंड लेट होता है। जैसे कि अपन मैसेज करते ही मैसेज नहीं आता, फोन में पहले आ जाता है, लेकिन smartwatch में थोड़ा सा लेट होता है, तो वो कोई बड़ा इशू नहीं है, वो ठीक ठाक है, आराम से अच्छे से वर्क कर जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कॉल नोटिफिकेशन आपको इसमें मिल जाते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, इसमें आपको कॉल को मिनिमाइज करने का एंड कॉल को कट करने का ही ऑप्शन मिलेगा, कॉल को अटेंड करने का ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिलेगा। कॉल को अटेंड करने का ऑप्शन इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि ये एक नॉर्मल smartwatch है, यहाँ पर आपको कॉलिंग smartwatch नहीं मिलती है, तो आप ओनली फॉर कॉल कट करने के लिए ही इसको यूज़ कर पाओगे, कॉल अटेंड करने का आपको इसमें ऑप्शन नहीं मिलेगा। और रेस टू वेक का भी काफ़ी अच्छा फीचर इसके अंदर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है। ओवरऑल जो एडिशनल फीचर्स है ना वो सभी चीज़ें अच्छी तरीके से वर्क करती है, सभी चीज़ें अच्छी तरीके से वर्क करती है। बात करूँ अगर बैटरी बैकअप की, तो वैसे यहाँ पर जो बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है वो मिलता है आपको आठ दिन का, जो कि ब्रांड की तरफ से आपको मिलता है।
ये जब मेरे पास में आया था तब बिल्कुल ही डिस्चार्ज था, चार्ज बिल्कुल भी नहीं था, ऑन भी नहीं हो रहा था। मैंने इसको चार्ज किया था, आ, मैंने लगभग इसको फिफ्टी सिक्स या फिफ्टी फाइव समथिंग चार्ज किया होगा और कल से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और अभी जिसका बैटरी बैकअप है वो समथिंग फोर्टी फोर, फोर्टी थ्री के समथिंग है। मैंने इसको कनेक्ट करने वाली वीडियो बनाई थी तभी देखा था, उसके बाद में मैं सीधा ही ये वीडियो बना रहा हूँ। तो काफ़ी अच्छा वहाँ पर बैटरी बैकअप मिल रहा है, आठ दिन का बैकअप है। तो मे बी अगर आप इसको ईजिली तरीके से यूज़ करोगे तो आपको पाँच दिन का बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। अगर आप इसको फ़ोन से कनेक्ट रखते हो तो आपको थोड़ा बैटरी बैकअप कम मिलेगा, लेकिन अगर आप विदाउट कनेक्ट करके रखते हैं तो अच्छा खासा बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। तो ओवरऑल जो बैटरी बैकअप है वो भी काफ़ी अच्छा है। अब बात आती है कि भाई सभी चीज़ें आपने बता दी, अब इसको लेना चाहिए या नहीं। तो मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप एक हज़ार नौ सौ के प्राइस में इसको लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा smartwatch है, काफ़ी बढ़िया smartwatch है। बस आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसके सेंसर से, क्योंकि इसके जो सेंसर्स है वो एक्यूरेट काम नहीं करते हैं। अदर जो भी चीज़ें हैं वो सही तरीके से वर्क करती है। अगर आपको एक्यूरेट सेंसर्स चाहिए तो इसको मत कीजिए, खरीदिए। अगर आप बिल्ड क्वालिटी वगैरह, डिस्प्ले वगैरह देख रहे हैं तो आप इसको ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा smartwatch आपको मिल जाएगा। और अगर आप एक एक्यूरेट सेंसर्स वाला लेना चाहते हैं तो गाइस आपने डिफाई स्पेस का नाम सुना होगा, जिसकी अनबॉक्सिंग वीडियो मैंने पहले ही की थी और मैंने आपको बताया था कि काफ़ी ज़बरदस्त smartwatch है, सोलह सौ सत्रह सौ के प्राइस में अभी भी मिल रहा है। अगर आपको सेंसर्स भी एक्यूरेट चाहिए, थोड़ा बहुत आपको बिल्ड अच्छा चाहिए, डिस्प्ले अच्छा चाहिए, स्ट्रिप अच्छे चाहिए, तो आप उसकी तरफ जा सकते हैं। उसमें आपको बैटरी बैकअप से लेकर सारी चीज़ें अच्छी मिल जाती है, सभी चीज़ें अच्छी मिल जाती है। बस यहाँ पर यही है कि इसके सेंसर्स वर्क ढंग से नहीं करते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको सभी चीज़ें अच्छी मिल जाएगी। बस एक चीज़ वहाँ पर भी आपको थोड़ा कम मिलेगा कि वहाँ पर बैक के अंदर आपको प्लास्टिक मिल जाता है, फ्रेम आपको मेटल मिल जाएगा, लेकिन इसमें आपको बैक की तरफ ग्लास मिलता है, फ्रेम आपको मेटल मिल जाता है। तो बिल्ड क्वालिटी इसकी उससे ज़्यादा अच्छी है। तो अब आप देख सकते हैं कि आपको सेंसर ज़्यादा अच्छे चाहिए या फिर आपको बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी चाहिए, जिसकी तरफ आप जाना चाहते हैं अब आप जा सकते हैं। मेरे हिसाब से सब कुछ आपको क्लियर हो गया होगा और ये मेरा हॉनेस्ट रिव्यू है भाई, क्योंकि मैं प्रोडक्ट खुद से खरीदता हूँ। वो क्या होता है ना कि जब ब्रांड की तरफ से प्रमोशन आता है तब हो सकता है कि थोड़ा बहुत ज़्यादा बोलना पड़ता है, लेकिन मेरा जो ओपिनियन होगा वो एकदम हॉनेस्ट होगा, क्योंकि मैं प्रोडक्ट खरीद कर वीडियो बनाता हूँ, किसी का अभी स्पॉन्सर नहीं आता है। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।